मिनी लंदन मैकलुस्कीगंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आइए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी रांची से महज पचास किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन।
मांडर विधानसभा का उपचुनाव हो रहा है। बारिश के इस मौसम में राजनीतिक तपिश बढ़ी हुई है। तमाम राजनीतिक दल अपने अपने चुनाव प्रचार को लेकर संवेदनशील हैं और ऐसे में RJD भी महागठबंधन की प्रत्याशी, Congress की प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की के पक्ष में वोट मांगने की अपील कर रहा है। ऐसे में हमारे साथ भी जो RJD के प्रदेश उपाध्यक्ष श्यामदास सिंह हैं, उनसे जानते हैं। इन्होंने कई क्षेत्रों का दौरा किया, क्या कुछ लगा इस क्षेत्र में, क्या उम्मीदें हैं इस बार?
देखिए, अभी हम लोग बेड़ो, कुर्गी, गढ़गांव, ये कई गांवों में हम लोग दौरा किए। तो दौरा करने के पश्चात यही हम लोग को फीडबैक मिल रहा है कि इस बार Congress पार्टी के जो उम्मीदवार हमारी हैं शिल्पी नेहा तिर्की, भारी मतों से जीतेंगी। अगले बार जो हमारे बंधु तिर्की विधायक गठबंधन के रह चुके थे और चूँकि वो जीते थे जे वी एम से, लेकिन वर्तमान में महागठबंधन के उम्मीदवार से खड़ी हुई हैं। तो हमको फीडबैक जैसा मिला क्षेत्रों में, हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं, हम लोग भी लगे हुए हैं कि ये जो भाजपा के नीति और सिद्धांत है, इसके खिलाफ पूरे आक्रोश है देहातों में, क्षेत्रों में, नौजवानों में, किसानों में, हर लोग में आक्रोश है भाजपा के प्रति। क्योंकि अभी देखिए, अभी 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 जो विगत तीन चार दिनों से जो चल रहा है, जो अग्निपथ एक योजना लाए हैं हमारे प्रधानमंत्री, अग्निपथ योजना, इसके विरोध में बिहार समेत कई राज्यों में काफ़ी उग्र आंदोलन हो रहे हैं। तो यहाँ की भी जनता सब समझ रही है कि ऐसे ऐसे योजना ला करके बेरोजगारी को बढ़ावा दे रही है बीजेपी के सरकार, और ऐसी स्थिति में महंगाई, बेरोजगारी सारा पराकाष्ठा पर पहुंच चुका है। इसलिए जनता उब चुकी है। और अभी जो चुनाव हो रहा है, जो तेईस तारीख को वोटिंग होगा, उसमें यहाँ की जनता भारी मतों से हमारे महागठबंधन के प्रत्याशी, Congress के उम्मीदवार शिल्पी नेहा तिर्की को जिताने का काम करेगी।
अभी ओवैसी के भी प्रचार चल रही है, ओवैसी आज आए हैं चान्हो में और उन्होंने जिस तरह से कहा है कि मुसलमानों का ध्रुवीकरण वोट का होगा और एम I am यहाँ पर पहली बार जीतेगी।
देखिए, मुसलमान मुस, मुसलमान लोग से भी हमें बात हुई है। सभी मुसलमान अगले चुनाव में जो दो हज़ार उन्नीस का चुनाव हुआ था, उसमें ओवैसी के पार्टी से शिशिर लकड़ा जी खड़े थे, जो चौबीस हज़ार वोट ले आए थे।
लेकिन मुसलमान इस बार काफ़ी सचेत है कि कहीं ऐसा ना हो कि बीजेपी के जो दलाल घूम रहे हैं ये ऐसा लोग कर करके हमारे महागठबंधन के प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की को हराने का काम नहीं करे, इसलिए मुसलमान और एकजुट हो गए हैं। ओवैसी के पार्टी का कोई भी प्रभाव आपको मांडर विधानसभा क्षेत्र में पड़ने वाला नहीं है।
लेकिन मुसलमानों से तो वो अपील कर रहे हैं ना युवकों के कि हमें मौका दीजिए, आप मुसलमान अपना लीडर चुने।
देखिए, अपील तो करना उनका काम है, ओवैसी जी अपील तो कर रहे हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ वो लड़ते हैं भाजपा के जिताने का काम करते हैं और अपने जीतने के लिए नहीं बल्कि भाजपा के जिताने के लिए अपना प्रत्याशी खड़ा करते हैं और ताकि उनका दुकानदारी अपना चलते रहे, इसलिए वैसा काम करते हैं। लेकिन मुसलमान यहाँ का बहुत सजग है और काफ़ी चतुर हो गया है। वो जान रहा है कि ओवैसी जी गठबंधन के उम्मीदवार, Congress के उम्मीदवार को हराने की दिशा में काम करेंगे, इसलिए सभी लोग सचेत हैं और मन बना चुके हैं कि इस बार भारी मतों से शिल्पी नेहा तिर्की को जिताना है।
RJD क्या प्रयास कर रही है?
आरजेडी
RJD क्या प्रयास कर रही है Congress के पक्ष में?
देखिए, महागठबंधन में रहने के चलते झारखंड में हम लोग महागठबंधन की सरकार में भी हैं, तो RJD यही प्रयास कर रहा है कि हमारे महागठबंधन का जो उम्मीदवार हैं वो जीतें। क्योंकि इसी क्रम में हम विभिन्न गांवों का दौरा भी किया और जहां जहां हम लोग को आदमी थे सभी लोग मुस्तैदी से तैयार हैं कि गठबंधन के पक्ष में हम लोग मतदान करें। वैसा ही हम लोग प्रयास कर रहे हैं। हमारे सभी लोग राष्ट्रीय जनता दल के आदमी एकजुट हैं और महागठबंधन के उम्मीदवार को जिताने का काम कर रहे हैं।
ये थे श्यामदास सिंह जो बता रहे हैं कि मांडर विधानसभा उपचुनाव में महागठबंधन की जो प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की हैं, उनको पिछली बार की बजाय इस बार जो वोट मिलेंगे वो ज़्यादा होंगे, यानी बंधु तिर्की को मिले वोट से ज़्यादा होंगे। लेकिन ये चुनावी समीकरण तय करेगा कि आखिर कहाँ कौन मांडर में बाजी मारता है। और ऐसे में निगाहें अब चुनावी मोड पे है और चुनाव होने पर ही पता चलेगा कि RJD के दावे में कितनी सच्चाई है। सहयोगी संजय के साथ अशोक कुमार, mukhar samwad, Mandar.
H M public school, lower Chutiya, near Shiv Mandir, Ranchi. हम बनाते हैं बेहतर भविष्य।
जब टूटती है आस, जब थकती है सांस, जब रूठते हैं अपने, मुंह मोड़ता है जमाना, जब अंगड़ाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिट निशान। देखिए मेरे साथ संघर्ष की दास्तां।